नमस्कार, आप देख रहे हैं news India और मैं हूं आपके साथ प्रीति चौहान। चुनावी साल है और अगले साल लोकसभा यानी कि आम चुनाव है और ऐसे में राजनीतिक गलियारों में कई सारी खबरें हैं और साथ ही कई ऐसे चेहरे हैं जो बहुत कुछ बोलना चाहते हैं। आपको याद होगा जनवरी में राम मंदिर उद्घाटन है और ऐसे में राजनीतिक पार्टियां खासकर भारतीय जनता पार्टी अभी बहुत उत्साहित है। संसद का पूरा का पूरा शीतकालीन सत्र भी बहस के और हो हंगामे के भेंट चढ़ गया है। तो इस पर आज इन तमाम मुद्दों पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी के फायर ब्रांड नेता मनोज तिवारी जी और आप सबके चहेते मनोज तिवारी जी, हमारे मनोज भैया आज हमारे साथ हैं बातचीत करने के लिए। सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत मनोज तिवारी जी आपका news India 24x7 पर। और सबसे पहला सवाल हमारा आपसे यही है कि आजकल राजनीति में चल क्या रहा है?
आजकल राजनीति में भ्रष्टाचारियों की, करप्शन की सफाई चल रही है। राजनीति के अंदर जो आए हुए प्रदूषित लोग थे, जो प्रदूषण फैलाते थे, वो चाहे करप्शन का प्रदूषण हो या संसद में शोर का प्रदूषण हो, तख्तियों को इलीगल ढंग से दिखाने का प्रदूषण हो, झूठ बोलने का प्रदूषण, इस सब की सफाई चल रही है और लोग बहुत खुश हैं। सभी को सबका साथ हो रहा है, सबका विकास हो रहा है और लोगों में एक भावना आई है कि मोदी जी हैं तो गारंटी है कि हमारी बात सुनी भी जाएगी और उसकी भरपाई भी होगी। पहली बार आपने संसद में देखा होगा कि देश के गृह मंत्री कह रहे हैं कि सरकार के खिलाफ कुछ बोलने से राजद्रोह नहीं लगेगा, देश के खिलाफ कुछ करोगे तो राजद्रोह लगेगा, तो देशद्रोह लगेगा। देश के खिलाफ अगर आप जाते हैं तो फिर आपको कोई नहीं बचा सकता। अगर आप सरकार को जितना बोलना हो, और गिर गृह मंत्री खुद बोलते हैं, तो लोगों को मैसेज जाता है कि ये है राजनीतिक संस्कृति का परिवर्तन, ये है न्यू पॉलिटिकल कल्चर जिसको भारत के लोग उसका दर्शन कर रहे हैं।
तो न्यू पॉलिटिकल कल्चर में क्या 146 सांसदों को सदन से बाहर का रास्ता दिखा दिया जाएगा? वो कह रहे हैं कि हमने किया क्या? आप देखिए कि सदन में इतनी बड़ी चूक का मामला सामने आया। हम कह रहे हैं कि भाई हमारे साथ गृह मंत्री अमित शाह सामने आए, दो बात कहें, हमारे भी हमारे भी लोग सदन में बैठे हैं, आपके भी लोग सदन में बैठे हैं और हमारी जान पे बनाई है। और जिस सांसद के पास पर आपके लोग आए वो प्रताप सिम्हा भारतीय जनता पार्टी के सांसद हैं, उनसे कोई पूछताछ नहीं हुई है। उल्टा जब हम आपसे सवाल कर रहे हैं कि भाई इस पर आप कुछ तो बोलें, तो आपने हमें बाहर का रास्ता दिखा दिया। वो कह रहे हैं क्या ये न्यू पॉलिटिकल एरा है भारतीय जनता पार्टी का?
क्या लोकसभा के हेड गृह मंत्री हैं? क्या गृह मंत्री सबसे ऊंचे आसन पे बैठते हैं?
सिक्योरिटी उनके अंडर आती है, सुरक्षा सुरक्षा
नहीं आती है, नहीं, बिल्कुल नहीं आती है। यही तो यही तो लोगों को समझने की बात है कि आपको अगर आप एक पत्रकार के रूप में आपको अगर जाना है पार्लियामेंट में तो आपको होम मिनिस्ट्री की नहीं पास चाहिए, आपको लोकसभा सेक्रेटेरिएट का पास चाहिए। उस परिसर का पूरी तरह से संसद में लोकसभा अध्यक्ष और राज्यसभा अध्यक्ष जो उपराष्ट्रपति हैं वो उनकी चिंता है, उनकी जिम्मेदारी है, और ये बात वो चेयर से साफ-साफ कह रहे हैं। लेकिन समस्या क्या है कि जब गृह मंत्री का बयान चाहिए होता है तो आपको पीएम का बयान चाहिए होता है, और जब आपको लोकसभा अध्यक्ष का बयान चाहिए होता है तब आप एचएम का बयान मांगते हैं। इसका मतलब कि आपको, आपको हल्ला करना है, आपको डिस्टर्ब करना है।
हल्ला करना
और डिस्टर्ब करते समय वो जो आपने कहा ना 136 या जो भी 146, वो अपराधी है, उन्होंने अपराध किया।
छियालीस।
तख्ती लेकर के जाना संसद के फ्लोर पे इलीगल है, तो उन्होंने इलीगल काम किया। इलीगल काम करने वालों को कोई कैसे बर्दाश्त करेगा? आप 146 हैं और 750 लोगों का आप हक मार रहे हैं। 146 मिल करके 750 सांसदों का हक मार लें। मनोज तिवारी को बताना है कि हमारे दिल्ली में क्यों नहीं आयुष्मान योजना लागू है, वो बोलने नहीं दे रहे। तो हमारी, हमारे डेमोक्रेटिक अधिकार का क्या होगा? आपको मौका दिया जा रहा है, आप बोलिए। किसने नहीं बोला? अधीर रंजन चौधरी जी ने नहीं बोला कि उनके दूसरे टीएमसी के लोगों ने नहीं बोला। और सबके बोलने के बाद लोकसभा अध्यक्ष कहते हैं कि ये लोकसभा पे अटैक, ये अटैक हम सभी के चिंता की बात है और मैंने जांच की, जांच की शुरुआत कर दी और कड़ी से कड़ी सजा मिलेगी। उसके बाद बचा क्या? अब क्यों आप उठा रहे हैं? आपका मतलब है कि अब हम संसद को चलने नहीं देंगे, तो चलने नहीं देंगे तो 200 साल पुराना कानून कैसे बदल पाएंगे हम? भारतीय दंड संहिता को भारतीय न्याय संहिता कैसे करेंगे?
विपक्षी पार्टी ये कह रहे हैं कि आप लोग जो बिल्स हैं वो अपने अकॉर्डिंग पास करना चाहते हैं, इसीलिए आपके पास मेजॉरिटी है, आप सदन से इन लोगों को हटा रहे हैं ताकि चर्चा भी ना हो, इसीलिए आपने पहले इन्हें बाहर कर दिया, ये सवाल जो कर रहे हैं, उसके बाद आपने धड़ाधड़ अपने बिल पास कर दिया। ये संजय राउत कह रहे हैं कि
जब तीन तलाक पास किए थे तो नहीं बैठे थे क्या? रोक लिए क्या? जब हमने 370 पास किया था तो ये नहीं बैठे थे क्या? हम रोक लिए क्या?
अगर बहस करना हमारा अधिकार है, आप हमसे वो भी छीन रहे हैं।
क्या बात करती हैं आप? उनको बहस का पूरा अधिकार दिया जा रहा है, वो बहस कर रहे हैं, सबने बहस किया है।
लेकिन अब आपको इस बात की जलन है कि देश की जनता ने आपको डिसाइडिंग कुर्सी से हटा दिया है, तो आप इसलिए डिसाइडिंग चेयर को चलने ही नहीं देंगे। भाई कौन सा ऐसा बहस हुआ है जिसमें ये नहीं रहे हैं? और जो हम बिल पास कर रहे हैं ये बहस कर ले क्या हमारा बिल गिरा देते? इनकी इतनी संख्या है क्या? देश की जनता ने, क्या बीजेडी हमारी पार्टी तो नहीं है? बीजेडी तो विपक्ष की है, उसने सपोर्ट किया। वो और जितनी भी पार्टी, बसपा है वो बीजेपी की थोड़ी है, उसने सपोर्ट किया। ओवैसी की पार्टी ने विरोध किया तो विरोध करने वाले विरोध करे, लेकिन ये लोग विरोध करके भी इनकी संख्या वो थोड़ी है अभी दो हज़ार चौबीस तक कि ये किसी को किसी बिल को गिरा सके।
एक बहुत अजीब सा मामला सामने आया। कल्याण बनर्जी टीएमसी के सांसद हैं, उन्होंने जब तमाम सांसदों को बाहर सस्पेंड किया गया, वो बाहर निकले और साथ ही जगदीप धनखड़ उपराष्ट्रपति उनकी मिमिक्री कर दी। अब ये बहुत ज़्यादा सुर्खियों में आ गया। प्रधानमंत्री ने उन्हें फ़ोन किया, उन्होंने कहा कि आप जो झेल रहे हैं, मैं तकरीबन 20 सालों से ये जो बॉडी शेमिंग है और जो मिमिक्री है ये मैं झेल रहा हूँ। क्या कहेंगे आप?
देखिए, इस देश के डेमोक्रेटिक लीडर, दुनिया के आशाओं को, दुनिया की आशाओं को पूरा करने की जिनमें आकांक्षा अपेक्षा देखी जा रही है, नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ इन लोगों ने क्या नहीं कहा। लेकिन उपराष्ट्रपति पद पे बैठे व्यक्ति का मजाक उड़ाना, ये संविधान कभी बर्दाश्त नहीं कर सकता। प्रधानमंत्री पद को आप व्यक्ति को जो कहना हो कह लीजिए, हम तो स्वीकार कर रहे हैं। हम ही ने बताया ना कि सरकार के खिलाफ बोलोगे तो वो देशद्रोह नहीं है, देश के खिलाफ बोलोगे तो देशद्रोह है। इतना बड़ा मन है। लेकिन उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जी, उनका आप लोग वही सांसद आकर के मजाक उड़ाते हैं और इस देश में अपने को बड़ा लीडर कहने वाले राहुल गांधी जी छिछोरी हरकत करते हैं, सड़क छाप निकाल के वीडियो बनाते हैं, हाँ बड़ा मजा आ रहा है, उपराष्ट्रपति का मजाक उड़ रहा है। तो ये ये स्वीकार्य नहीं है। और ये इसलिए भी नहीं स्वीकार्य है कि जगदीप धनखड़ एक किसान के बेटे हैं। किसानों का समाज गर्व करता है कि हमारा एक बच्चा उपराष्ट्रपति है। वो जिस कम्युनिटी से आते हैं, <clears throat> जाट कम्युनिटी का बच्चा बच्चा को गर्व है कि हमारा हमारा परिवार का बच्चा देश का उपराष्ट्रपति है, और आप उसका मजाक उड़ाएंगे तो उनको भी तो तकलीफ होगी।
आदिवासी समाज की अगर बिटिया देश की राष्ट्रपति हैं, आप छोड़िए ना, manoj tiwari अगर सांसद है तो भोजपुरी बोले वाला सब लोग कही अरे हमार मनोजवा सांसद बा, ये एक फीलिंग आती है। और आप मुझे इस तरह से किसी को आप करेंगे तो वो समाज भी दुखी होगा। उपराष्ट्रपति पद एक ऐसा संवैधानिक पद है जिसके प्रति मर्यादा के लिए प्रतिबद्ध है आप, आपको कोई विकल्प नहीं है। उनका मजाक उड़ाए हैं, आपको संवैधानिक स्तर से भी सजा मिलनी चाहिए और जनता भी आपको सजा देगी।
भोजपुरी की बात की आपने और ये भी कहा कि मनोजवा हमारे घर के बेटा बा। कल सदन में एक बहुत अच्छा वाकया देखने को मिला और बहुत अजीब सा भी वाकया देखने को मिला। ये दोनों का मिक्सचर था। जैसे ही आपने कहा आयुष्मान योजना की बात आपने कही, ये सवाल आपने पूछा आ, हमारे साथ कैबिनेट मंत्री हरदीप जी पुरी से और लोकसभा स्पीकर ओम बिरला भी थे, तो अचानक से ये बात आई कि उन्होंने इंग्लिश बोलना शुरू किया। ओम बिरला जी ने कहा कि आप हिंदी में बोलिए, फिर वो थोड़े से खींच गए। ये कैमरे पे दिख रहा था, ये वाक्य आपकी आंखों के सामने हुआ। आपने सवाल किया, उन्होंने कहा कि मैं इन्हें क्यों कहूँगा, मैं दोनों राज्यों के मुख्यमंत्री से बात करूंगा आयुष्मान योजना के लिए, वो मैं डिपार्टमेंट मेरा नहीं है। भाषा पे बात है, उन्होंने कहा कि इतनी ही अगर वो है तो मैं हिंदी में प्लस भोजपुरी ऐड कर देता हूँ। ये पूरा मामला क्या था और ये इस तरह से कैसे?
नहीं, वो हंसी, हंसी मजाक था।
मुझे स्पीकर जी थोड़े से नाराज दिख रहे थे थोड़े।
नहीं, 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 वो नाराजगी कोई बात नहीं, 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 ऐसा नहीं है।
क्या राजस्थान की खींच है? राजस्थान की खींच है? हाँ, हुआ क्या था?
नहीं, नहीं, वो लोकसभा अध्यक्ष को, हाँ, चेयर को ये अधिकार है कि वो किसी को भी निर्देश दे सकते हैं कि हिंदी का सवाल है तो हिंदी में ही जवाब दिया जाए, और उसको फिर बाद में हिंदी में ही जवाब दिया हरदीप पुरी जी ने।
सवाल वैसे आपका था इसीलिए मैंने पूछा है।
उन्होंने ये भी बताया कि मैं सब भाषा जानता हूँ, पंजाबी भी जानता हूँ, भोजपुरी भी बोल सकता हूँ, भोजपुरी का पुट दे सकता हूँ। कल उन्होंने भोजपुरी का बड़ा सम्मान किया। और ऐसे कुछ क्षण देखो, लोकसभा अध्यक्ष तो भाई सर्वोपरि है, तो जो इम्पोर्टेंट है उसमें जो जवाब आया हरदीप पुरी जी का कि आयुष्मान योजना जहां गरीबों को 5 लाख रुपए का फ्री इलाज देते हैं नरेंद्र मोदी जी की सरकार, उसको दिल्ली में अरविंद केजरीवाल और कलकत्ता में ममता बनर्जी जी उसको रोक रखे हैं। ये जो सनसनीखेज बात आई, ये हैरान करने वाली है। मैं समझता हूं कि इन लोगों का गरीबों के प्रति बात करना एक थोथी बात हो गई है। अगर दिल्ली में किसी का 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख, 5 लाख तक का साल में हेल्थ का बिल आ जाता है, इलाज का बिल आ जाता है, तो आदमी कर्ज लेने को मजबूर हो जाता है, बर्बाद हो जाता है, उसका घर गिरवी हो जाता है। और नरेंद्र मोदी जी कह रहे हैं कि नहीं, कुछ नहीं, हम आपको 5 लाख रुपया देंगे।
वो पैसा अरविंद केजरीवाल कह रहे नहीं हम तो नहीं देने देंगे, आप हमारे स्टेट में हम चीफ चीफ मिनिस्टर हैं, हम आपको यहाँ लागू नहीं करने देंगे। वही ममता दीदी कर रही हैं। तो मेरे सवाल के बाद जो ये जवाब आया है ना प्रीति जी, मैं हैरान हूँ। ओहो, इतने बड़े गरीब विरोधी लोग, अरविंद केजरीवाल, ममता दीदी, इन लोगों को जनता की हाय लगेगी।
अरविंद केजरीवाल का जिक्र किया आपने, ईडी का समन गया, उन्हें नोटिस गया, उसके बाद अरविंद केजरीवाल जी विपश्यना में चले गए। अभी 10 दिन के विपश्यना में है वो। विपश्यना मैं आपको बता देती हूँ, विपश्यना एक ऐसी यौगिक क्रिया है जिसमें कोई भी व्यक्ति जाकर अपने फ़ोन को, तमाम जो भौतिक चीज़ें हैं उससे दूर अकेले में साधना और योग करने की एक प्रक्रिया है। 10 दिनों के लिए विपश्यना में गए और ये खबर भी आई कि ईडी के नोटिस में इन्हें विपश्यना की याद आ गई है, लगता है जेल जाने के पहले शांति चाहते हैं।
<laughs> देखिए, मेरा मानना है कि अरविंद केजरीवाल ने घोषित कर दिया है कि वो अपराधी हैं। जो आरोप उन पर लगा है शराब घोटाले का, उसके वो दोषी हैं। क्योंकि मेरे पास एक ट्वीट आई है अरविंद केजरीवाल जी की, और उस ट्वीट को मैं आपके चैनल पे लोगों को बताना चाहता हूं। अरविंद केजरीवाल जी ने ये ट्वीट है 24 नवंबर 2012। अरविंद केजरीवाल जी लिखते हैं कि एज ए पैट्रियट इंडियन, देशभक्त भारतीय, my head hangs in shame, मेरा सर शर्म से झुक जाता है, when our corrupt leaders, जब हमारे देश के भ्रष्ट नेता, do not appear before ED and CBI, वो ईडी और सीबीआई के सामने प्रस्तुत नहीं होते, अपीयर नहीं होते हैं, even after multiple summons by the investigating agencies. और वही अरविंद केजरीवाल यह भी लिखते हैं कि when they should have resign from their post immediately as soon as the allegations were made, और इनके ऊपर एलिगेशंस लगे, और यही बात जो कहता है वो खुद ही नहीं करता है, ऐसे व्यक्ति हैं अरविंद केजरीवाल। आज जब मैं ये ट्वीट आपको दिखा रहा हूं, देखिए ये ट्वीट है,
हम्म, ये कैमरे पे जरा फोकस कीजिए,
ये ट्वीट अरविंद केजरीवाल जी का है। तो हमारे यहाँ एक कहावत कही जाती है कि बचन वीर बहुत होते हैं, कर्म वीर नहीं होते हैं। तो ये अरविंद केजरीवाल जी बचन वीर हो गए हैं,
मतलब जो सिर्फ बोलते हैं ये करके नहीं दिखते।
सिर्फ बोलते हैं, और ऐसा ऐसा बोल दिया कि दिल्ली की जनता भी भ्रमित हो गई। लेकिन ये बताता है कि ये बोलने में वीर हैं, करने में वीर नहीं है। आज वही अरविंद केजरीवाल, उनको दिल्ली भगोड़ा कह रही है।
दिल्ली के अरविंद केजरीवाल जी के उन्हीं के दो मंत्री उसी केस में जेल में हैं, कोर्ट बेल नहीं दे रही है। अरे भाई, जिस केस में आपके मंत्री को कोर्ट बेल नहीं दे रही उसमें BJP को क्यों दोष देते हो?
लेकिन वो कॉन्फिडेंट भी है ना, वो तो बार बार कह रहे हैं आतिशी हो या फिर अरविंद केजरीवाल के, आप हमारे घर से भी देख लीजिए आपको कुछ नहीं मिलेगा, अरविंद केजरीवाल जी के यहाँ से कुछ नहीं मिलेगा।
अरविंद केजरीवाल जी तो घर में घुसने ही नहीं दे रहे हैं किसी को, उनका राजमहल एक्सपोज हो जाएगा। अब भाई देखिए, वही कहना कि बोलने में तो वीर है, ये भी कह भी रहे हैं कि तुरंत जो नहीं करता है जांच एजेंसियों के समन्स का सम्मान, वह है बेईमान, और वही कर रहे हैं और उसको को बेईमान घोषित कर दिया।
पॉलिटिकल बातें बहुत हो गई manoj tiwari जी, और 22 तारीख को राम मंदिर का उद्घाटन है, आप सभी को पता है, तो ऐसे में हम सबको याद भी है राम मंदिर आपके लिए कितना बड़ा आस्था का विषय है और आपने राम मंदिर को लेकर के कई गाने भी गाए। आगे उस पर हम सवाल पूछेंगे, लेकिन उससे पहले हमारे इस इंटरव्यू में, इस विमर्श में दो लाइन सबसे पहले शुरुआत में अब राम मंदिर के लिए जो आपने गाया था, अगर आप गा देंगे तो हमारे जो दर्शक हैं वो मंत्रमुग्ध हो जाएंगे। और आगे राम मंदिर पर अगला प्रश्न।
देखिए, गीत है प्रीति कि रचा है सृष्टि को जिस प्रभु ने, वही ये सृष्टि चला रहे हैं। जो पेड़ हमने लगाए पहले, उसी का फल हम अब पा रहे हैं। जिसकी राम जी में श्रद्धा थी वो राम को पा रहा है। जिसकी नानी कहती थी कि वहां मंदिर नहीं बनना चाहिए, वहां राम जी नहीं आ सकते हैं, उनको जेल के दरवाजे दिख रहे हैं, उनको विपश्यना में दिल्ली की जनता भेज देगी 2025 के बाद, परमानेंट विपश्यना में ही रहिए आप। अभी तो सारा देश में गूंज रहा है कि मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, राम आएंगे, राम आएंगे तो अंगना सजाऊंगा, दीप जला के दिवाली मैं मनाऊंगा, फिर अवध में भवन में राम आएंगे, राम आएंगे।
आपकी, आपके गले से ये जो गीत है ये सुनकर इतना अच्छा लगता है कि आंखों में आंसू आ जाए, और खासकर राम मंदिर पे।
वो तो चौदह वर्षों का ही वनवास था, ये तो पाँच सौ वर्षों का ये 500 वर्षों का वनवास था। कैसे टेंट में बिताए दिन राम जी, कपड़ा बदलने का भी न था गुमान जी। आप कपड़ा नहीं बदल सकते राम जी का। ये कांग्रेस की सरकारों ने नियम दिया, you can't change the clothes of Ram ji who are living in tents. आज भवन में राम जी पधार जाएँगे, राम आएँगे। मोदी जी के कर कमलों से पुष्प गिरेंगे, राम आएँगे। दुनिया भर के लोग, अयोध्या अंतर्राष्ट्रीय नगरी बन रही है। 8 जनवरी को प्लेन उतरना शुरू हो जाएगा। अब आपको लखनऊ से भी 2 घंटे की दूरी जो थी वो भी खत्म हो गई।
करने की जरूरत। हम्म।
कहने का मतलब है ना <clears throat> कि जो भी हो, जो भी आ रहा हो, मैं भी लोगों को बोल रहा हूं कि आप लोग 22 जनवरी के बाद आइए। नरेंद्र मोदी जी को भी मैं देख रहा था, एक बहुत बड़े संत हैं, महात्मा इस देश के, धीरेन्द्र शास्त्री जी, अभी वो दिल्ली आए थे। उन, मैंने उनको व्यासपीठ से कभी किसी नेता के लिए कुछ नहीं बोलते हैं, केवल धर्म संस्कृति के लिए बोलते हैं। मैं देखा वो मोदी जी को साधुवाद दे रहे हैं और बोले कि मैं, मैं क्या, हनुमान जी भी साधुवाद दे रहे हैं मोदी जी को, राम जी स्वयं प्रसन्नता से, क्योंकि जिन्होंने जो, जो कहा वो किया, और उनकी पूजा से जब, उनकी आरती से जब राम जी पधारेंगे, देश का प्रधानमंत्री, वो 140 करोड़ लोगों के द्वारा चुना हुआ व्यक्ति, क्या अच्छे दिन आए हैं। मेरी झोपड़ी के भाग अब खुल जाएँगे, राम आएँगे।
तो ये थे हमारे साथ manoj tiwari जी। मेरे झोपड़ी के भाग खुल जाएँगे, राम आ जाएँगे। इतने सुनहरे, इतने प्यारे गले से गीत गाकर manoj tiwari जी ने आप सभी को अ, सबसे पहले अयोध्या में राम मंदिर का उद्घाटन होने वाला 22 जनवरी को, उसकी बधाई भी दी है। और तमाम जो राजनीतिक चर्चाएँ और चर्चाओं का बाजार जो गर्म था उस पर उन्होंने खुलकर अपनी प्रतिक्रिया दी है, बातचीत की है। सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया, आपने news India को इतना समय दिया, अपना बहुमूल्य कीमती टाइम दिया, बहुत बहुत शुक्रिया। और साथ ही रुकेंगे छोटे से ब्रेक के लिए, कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए news India.